साल 2030 में ही लगभग तीन चार महीने पहले सैमसंग ने अपने A-Series के स्मार्टपोन को इंडिया में लॉंच किया था यानि कि Samsung Galaxy A74, A54 और A34 इस वीडियो में हम लोग इसी सीरीज के सबसे लोईस्ट मेंबर यानि कि A34 5G के बारे में जानेंगे क्योंकि फिलहाल Flipkart पे ये डिवाइस जो है 30,000 से कम की प्राइस में अवलेवल है तो क्या अभी इस स्मार्टपोन को इस प्राइस पे लेना सही होगा चलिए इस वीडियो में हम लोग जानी लेंगे सभी स्पेक्स के बारे में जो है डिसकस करने की यहां पे मैं कोशिश करूँगा तो आप जो है वीडियो को एंड तक जरूर देखें अपना लव और सपोर्ट जो है इसी तरह बनाए रखिए चैनल पे नहीं है दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाए थैंक्यू वेरी मच डिजाइन और बिल्ट कॉलिटी की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो यह एक वेल बिल्ट डिवाइस है बैक साइड जो है प्लास्टिक की बनी हुई है इवन फ्रेम्स भी प्लास्टिक की बने हुए है पॉप आउट कैमरा डिजाइन देखने को मिलता है बिल्कुल A-Series की तरह फ्रंट पे गोरिला ग्लास 5 की यहां पर प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलेगी वायरलेस चार्जिंग का जो है सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा बट अच्छी बात यह के IP67 की जो है रेटिंग आपको देखने को मिल जाती है डस्ट और रेजिस्टन्स की यह डिवाइस जो है काफी बड़ा है और इसके अंदर जो है काफी बड़ी बैटरी भी दी होई है यही रिजन है कि यह बिल्कुल भी हलका फिल नहीं होता है औल्मोस्ट 199 ग्रम्स का है काफी अच्छी कॉलिटी के जो है स्टेरियो स्पीकर्स भी दिये गए है which are definitely very loud to be honest USB-C 2.0 की charging speeds आपको देखने को मिलेगी और 10 से ज़्यादा 5G bands जो है देखने को मिलेंगे इंडिया में with a hybrid SIM slot चार awesome colors में ये available है violet, black, silver और lime अब डिस्पले की बात कर लेते हैं दोस्तों तो यहाँ आपको 6.6 inches की 1080p Super AMOLED डिस्पले देखने को मिलती है 120 Hz की fast refresh rate भी दी गई है और peak brightness जो है 1000 nits तक की यहाँ पर आपको दी गई है डिस्पले पैनल जो है काफी ज़्यादा contrast ही है और काफी ज़्यादा शार्फ है typical एक Samsung का डिस्पले है colors जो है काफी अच्छे निकल कर आते हैं although HDR का support यहाँ आपको देखने को नहीं मिलता है डिस्पले का जो है aspect ratio तो काफी अच्छा है side में bezels भी जो है आपको कम देखने को मिलते हैं but यहाँ पे dew drop की notch आपको देखने को मिलती है average size की जो है चिन देखने को मिलती है जो के इस price range के बहुत सरे devices में जो है होते नहीं है the Galaxy A34 is occupied by Mediatek Dimensity 1080 chipset जो के एक decent mid-range processor है यानि के आप casual gaming जो है बहुत easy way में कर सकते हैं बहुत smooth जो है gameplay feel होगा आपको और कोई बड़ा major heating issue भी नहीं होगा unlike the heating found in Galaxy A54 which runs the in-house Samsung Exynos 1380 chipset so practically मेरे कहने का मतलब यह है के A34 का जो Mediatek chipset है वो better perform करता है यहाँ पे on the software side out of the box आपको Android 13 यहाँ पे देखने को मिलेगा यानि कि One UI 5.1 और कुछ settings वगेरा को अगर हम भूल जाएं यहाँ पर तो लगभग जो है same interface यहाँ आपको देखने को मिलता है जो के flagship A-series के line-up में देखने को मिलता है इसके लवा Samsung यहाँ पे promise करती है पांस साल तक के security updates और चार साल तक के major OS updates का which is a quite nice thing for a mid-range device RAM और storage की बात करें दोस्तों तो यहाँ आपको LPDDR4X की RAM देखने को मिलती है और UFS 2.1 की storage देखने को मिलती है दोनों ही definitely fast नहीं है और फिलहाल जो है इंडिया में दो variants ही यहाँ पर available है 8GB RAM 128GB internal storage या फिर 8GB RAM 256GB internal storage storage को आप 1TB तर जो है expand कर सकते हैं इस device में आपको triple camera slot देखने को मिलता है 48MP का main camera है main camera से जितने भी photos निकल कर आते हैं काफी high contrast ही होते हैं इसके इलावा काफी saturated colors और reasonable dynamic range भी होते हैं photos में हाला कि इस device में कोई भी depth sensor दिया हुआ नहीं है बट फिर भी portraits जो है वो काफी अच्छे आते हैं 8MP का ultra wide lens है जो के 123 degree की field of view के साथ आता है photos जो है ultra wide lens से काफी detailed होते हैं और colors जो है photos में काफी ज़्यादा boosted होते हैं 5MP का macro lens है कह सकता हूँ के okay है और photos में जो है काफी popping colors जो है देखने को मिलते हैं night mode यानि के night time के जो shots हैं वो भी usable हैं अब selfie camera की बात करते हैं दोस्तों तो 13MP की जो है selfie दी हुई है और selfies दोस्तों बहुत ही अच्छे निकल कर आते हैं मतलब के skin tone में काफी अच्छा काम किया गया यहाँ पर high contrast तो रहता ही है बट dynamic range भी काफी हद तक जो है balance रहता है night time की वीडियो की बात करें तो काफी ज्यादा dark आते हैं सभी वीडियो और बहुत ज्यादा noise भी रहती है वीडियो में so camera system कह सकता हूं कि decent है other specs की बात करें दोस्तों तो wifi 6 का support है Bluetooth 5.3, NFC, Samsung Pay, region के हिसाब से उन सभी चीजों का support यहाँ पर आपको दिया हुआ है और biometric security के लिए अंडर display optical fingerprint scanner दिया हुआ है तरीके से काम करता है लास्ट में जो है battery की बात कर लेते हैं तो battery इतनी ज्यादा भरी हुई है कि आपको आराम से एक या देर दिन तक का जो है battery life मिल जाएगी 5000 mh की battery आपको देखने को मिलती है और 25 watt की wire charging का support यहाँ आपको दिया हुआ है जो के definitely जो है fast नहीं है अब price की बात कर लेते हैं दोस्तों तो flip card पे जो lower variant मैंने बताया आपको उसकी price रखी गई है 27999 रुपीज और जो higher variant मैंने बताया आपको उसकी price रखी गई है 29999 रुपीज मतलब के 30,000 के अंदर ही दोनों variants आपको मिल जाएंगे अब conclusion पे आते हैं दोस्तों के इस price range पे 2023 में 4 महिने के बाद यह device आप ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं सो गाइस मेरे हिसाब से यह काफी solid mid-range device है एक दोई specs जो है वह missing है इस device में मैं मान सकता हूँ बट बहुत सारे specs available भी है जो के 30,000 से कम की devices में देखने को नहीं मिलते हैं अगर आप competition की तरफ जाएंगे तो आपको बहुत सारे other devices भी मिल जाएंगे other brands के for example pixel 6 है nothing phone 1 बट अगर आप एक Samsung lover है तो definitely यह phone आपको खरीदना चाहिए because it is a well-rounded mid-range and is definitely worth recommending so guys आज के लिए इस वीडियो में इतना ही I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया दोस्तों तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को जो है support जरूर करें subscribe जरूर करते हुए जाए मैं मिलता हूँ आपसे अपने next वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों peace